Hello guys, मैं हूं सौरभ और computer assist चैनल में आपका स्वागत है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि bootable pendrive क्या होता है और कैसे आप खुद अपना जो नॉर्मल पेन ड्राइव है उसको बूटेबल बना सकते हैं। Bootable pendrive बेसिकली एक पेन ड्राइव होता है जिससे हमारा जो सिस्टम है वो बूट यानी स्टार्ट होता है। इसमें बूट फाइल्स रहते हैं और जिसमें बूट रिलेटेड इंफॉर्मेशन रहते हैं। तो bootable pendrive आपको किस लिए चाहिए होता है और कब चाहिए होता है? तो बूटेबल फाइल आपको जब आपकी हार्ड हार्ड ड्राइव में या फिर आप जब computer नया ले रहे हो तो उसमें Windows डालना है या फिर आपको फ्रेशली Windows डालना है, तब आपको एक bootable pendrive चाहिए होता है। और कभी-कभी आपका जब सिस्टम क्रैश हो जाते हैं तब आपको फाइल को रिकवरी करने के लिए भी bootable pendrive की ज़रूरत पड़ती है। तो bootable pendrive की साइज़ कितना होना चाहिए? तो पहले ज़माने में जब Windows 7 हुआ करता था तब तो अगर आपके पास four G B pen drive है तभी आप उससे bootable pendrive बना सकते थे। लेकिन जो आजकल Windows का साइज़ है windows 10 का, वो नॉर्मली फोर जी बी के आसपास है, तो आप four G B pen drive से नहीं बना सकते। तो इसके लिए आपको eight G B minimum pen drive चाहिए होगा। तो चलिए देखते हैं कि bootable pendrive कैसे बनाते हैं। तो bootable pendrive बनाने के मेनली दो तरीके होता है। एक तो आप डायरेक्ट सॉफ्टवेयर से बना सकते हैं जो कि बहुत आसान तरीका है, नॉर्मली लोग यूज़ करते हैं। और दूसरा जो तरीका है वो थोड़ा एडवांस है जिससे कोई सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए होता है। आपकी Windows में जो नॉर्मल कमांड प्रॉम्प्ट रहते हैं उस उसको यूज़ करके आप bootable pendrive बना सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि सॉफ्टवेयर से कैसे बना सकते हैं। तो जो नॉर्मल सॉफ्टवेयर लोग यूज़ करता है वो वो ये है rufus। तो इसको डाउनलोड करने के लिए पहले आप कोई भी ब्राउज़र खोल लीजिए अपना। मैं इसमें क्रोम यूज़ कर रहा हूँ, तो आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आप टाइप करना R U F U S Rufus। इसमें आपका जो फर्स्ट वेबसाइट आएगा इस पर आप क्लिक करना। इस पे दोस्तों क्लिक करने के बाद नीचे आ जाना। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। दोस्तों मेरे सिस्टम में ये ऑलरेडी डाउनलोडेड है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इसलिए मैंने डाउनलोडेड वाला डाउनलोड वाला पार्ट नहीं दिखाया आपको। तो आप डाउनलोड कर लेना सिंपली। और डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपका पेन ड्राइव कनेक्ट कर लेना है। पेन ड्राइव कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे देख सकते हैं मेरा पेन ड्राइव जो है वो कनेक्ट हो गया है। अब इसको ओपन करना है। यहाँ से ओपन करने टाइम आपको एक कमांड आएगा येस और नो का, वो इसमें आप येस दबाना।
तो ऐसा टाइप का एक इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप ये जो डिवाइस है, डिवाइस पे आपका जो पेन ड्राइव है वो आपका यहाँ पे शो होगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना दोस्तों, जो आपका पेन ड्राइव है जिसे आप bootable pendrive बनाने जा रहे हो, उसको आप पहले बैकअप कर लेना, क्योंकि उसको जो सारा डेटा है वो फॉर्मेट होने वाला है पेन ड्राइव, तो वो सारे डेटा लॉस हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप अपना जो पेन ड्राइव है वो ऑलरेडी सिलेक्टेड होगा। यहाँ पे जो है इसको आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो है सिलेक्ट का एक ऑप्शन रहेगा, तो सिलेक्ट का ये ऑप्शन पे क्या करना है, आपका जो आईएसओ फाइल जहाँ पे आपका है वो सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पे यूबुंटू है, एक्चुअली मेरा जो Windows फाइल है, Windows फाइल मुझे नहीं मिला तो मैं यूबुंटू से आपको दिखा रहा हूँ। बेसिकली दोनों के लिए ये सेम होता है, चाहे वो यूबुंटू हो या फिर Windows ऑपरेटिंग सिस्टम हो, कोई भी हो। तो यहाँ पे आपको कर लेना है सिलेक्ट। सिलेक्ट करके मेरे जैसे यहाँ पे डेस्कटॉप पे है तो ये मेरे डेस्कटॉप पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ इसको। आपको ब्राउज करके आपको जहाँ पे है वो आईएसओ फाइल वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको ओपन पे दबाना है। तो यहाँ पे आता है मेन मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट, जो कि है एम बी आर और जी पी टी। ये क्या है? ये मेनली एम बी आर और जी पी टी जो है वो दो टाइप का फाइल सिस्टम होता है, मतलब पार्टीशन सिस्टम होता है। तो इसके रिगार्डिंग मैं डिटेल्स में वीडियो बनाऊंगा। अभी के लिए आप, आप ये देख लीजिए कि आपको कौन सा सिलेक्ट कर रहे हैं। तो इसके लिए आपको जो आपका ये दिस पीसी सेक्शन है इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मैनेज का एक ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट का एक ऑप्शन है, तो डिस्क मैनेजमेंट पे आप क्लिक करना और यहाँ पे आपको दो डिस्क शो होगा, एक डिस्क जीरो जो कि आपका हार्ड ड्राइव है computer का, और डिस्क वन जो कि आपका पेन ड्राइव है। तो आपको जानना है आपका हार्ड ड्राइव का टाइप, पार्टीशन टाइप, तो आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज दिख रहा है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सिंपली यहाँ पे वॉल्यूम्स पे जाना है, वॉल्यूम्स के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पार्टीशन स्टाइल है, पार्टीशन स्टाइल यहाँ पे शो हो रहा है, पार्टीशन टेबल जीपीटी। तो ये बेसिकली फाइल मतलब पार्टीशन टाइप होता है। तो मेरा जो डिस्क है वो जीपीटी में है। तो यहाँ पे जाके मेरे को यहाँ पे जो है यहाँ पे जाके मेरे को जीपीटी सिलेक्ट करना है। अगर आपका एमबीआर है तो आपको एमबीआर सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आपने कोई भी गड़बड़ी की तो आपका जो Windows है वो इंस्टॉल नहीं होगा, इंस्टॉलेशन के टाइम पे एरर आएगा। तो यहाँ पे जीपीटी सिलेक्ट करने के बाद बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे जो है इसको वैसे ही रहने देना है, बाकी सब ओरिजिनल जैसे है वैसे ही रहने देना है। आप इसको स्टार्ट पे क्लिक करना है।
यहाँ पे आपको पूछा जाएगा तो इस पर ओके दबा देना है। और फाइनल आपके पास एक वार्निंग मैसेज आएगा कि आपका जो डिवाइस है वो फॉर्मेट होने जा रहे हैं, तो इसको ओके दबाना है। तो देख सकते हैं जैसे कि मेरा जो है वो स्टार्ट हो गया है। तो इसके लिए कुछ टाइम लगेगा, ये डिपेंड करता है आपका जो पेन ड्राइव है उसके ऊपर। अगर आपका क्लास फोर पेन ड्राइव है तो इससे थोड़ा ज़्यादा टाइम लेने वाला है, अगर आपका क्लास टेन का पेन ड्राइव है तो ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा। और ये ये दोस्तों जो मैंने आपको डिस्क डिस्क लोकेट करने के जो ऑप्शन बताए मैनेज पे जाके, इसका दूसरा एक रास्ता है, आप यहाँ पे कंट्रोल पैनल पे भी जा सकते हैं। कंट्रोल पैनल पे जाना है आपको। कंट्रोल पैनल पे जाने के बाद यहाँ पे अगर आपका कैटेगरी सिलेक्टेड है तो इसको आपको लार्ज आइकन पे क्लिक करना है। देन आप देख सकते हैं यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव टूल है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको एक कंप्यूटर मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा, तो इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। तो यहाँ से भी आप डिस्क मैनेजमेंट पे जा सकते हैं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लेंदी ना बने। तो देख सकते हैं दोस्तों ये बस कंप्लीट होने वाले हैं। एक्चुअली मेरा जो पेन ड्राइव है क्लास फोर है, तो ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा रहा है। तो देख सकते हैं आप दोस्तों ये कंप्लीट हो गए हैं। तो इसको बस यहाँ से आपको क्लोज़ कर देना है।
यहाँ पे आके आप देख सकते हैं आपका जो पेन ड्राइव है वो भर गए होंगे। तो ये आपका बूट के लिए तैयार है। यहाँ पे मेरा नाम था पहले, तो ये नाम भी चेंज हो गया है। तो ये नॉर्मली आपको पेन ड्राइव ओपन नहीं, इजेक्ट नहीं करना है, ऑलवेज यहाँ पे जाके आपको इजेक्ट करना है पहले, फिर आपको रिमूव करना है आपका जो पेन ड्राइव है उसको, नहीं तो आपका जो Windows है वो प्रॉब्लम हो सकता है इंस्टॉलेशन के टाइम पे। तो बस इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपका जो एम डी है कमांड प्रॉम्प्ट, उससे आप कैसे bootable pendrive बना सकते हो, वो भी बिना एप्लीकेशन डाउनलोड किए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और दोस्तों अगर कोई भी वीडियो में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है तो आप नीचे प्लीज़ कमेंट करके बताना कि क्या क्या इम्प्रूवमेंट मैं कर सकता हूँ।